इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे डिप में रह रहे कॉइन जो हमारे लिए आने वाले दिनों में बहुत बढ़िया गेन दे सकते हैं। इसको मैं दो कैटेगरी में बांटने वाला हूं, एक जो आपको एक हफ्ते पाँच दिन या दस दिन में, और मेरा मैक्स डेट होता है पंद्रह दिन का, में आपको गेन दे सकते हैं, या फिर आपको एक लंबा टर्म में या लंबे टाइम में भी चाहिए गेन, तो वो भी मैं रेफरेंस के साथ मैं आपको बताने वाला हूं। और क्या मैं देखता हूं एक कॉइन रिकमेंड करने से पहले, ये भी मैं आपको बताऊंगा। हमारा जो चैनल है क्रिप्टो मार्ट, इसकी आईडी है क्रिप्टो मार्ट इंडिया, बिना स्पेस दिए अगर आप सर्च करें तो मिल जाएगा टेलीग्राम पे, इससे जुड़ जाएं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, आप वहां ऐड हो जाएं। क्रिप्टो मार्ट एडमिन हमारा एडमिन का है आईडी, यहाँ कुछ पूछना है तो भी पूछ सकते हैं। और बहुत, बहुत ही प्राउड के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमारे एनालिसिस लगभग सही होते हैं। मैं कोई फिनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूँ, क्रिप्टो करेंसी बहुत रिस्की होता है आपको पता है, तो आप हमेशा अपना एनालिसिस करें, अपना रिसर्च करें, फिर जाके उसका डिसीजन लें आपको क्या करना है। बात करते हैं ऐसे कॉइन्स के बारे में जो हमें अभी के टाइम पे खरीदना चाहिए या खरीद सकते हैं। वो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा बिनांस के ऊपर ले जाके। बिनांस में अगर आप जाएं सबसे पहले मार्केट में और वहां आप चले जाएं गेमिंग प्रोजेक्ट्स में, मैं बहुत बार बोल चुका हूं ये जो साल होने वाला है ये गेमिंग प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाएगा। गेमिंग, गेमीफाई बोल सकते हैं आप उसको, मतलब गेमिंग फिनांस के प्रोजेक्ट। और वैसे में मैंने इसको शॉर्ट करा हुआ है गेमिंग प्रोजेक्ट्स को, जो हमें आने वाले दिनों में बहुत बढ़िया गेन दे सकते हैं। आपको मैं बता दूं गेमिंग गिल्ड के जो प्रोजेक्ट हैं उसमें YGG मुझे लगता है कि ये प्रोजेक्ट भी काफ़ी पोटेंशियल रखता है और हमें एक डिप में इसका ऑल टाइम लो मैं जब देखूं यहाँ पे चार घंटे का ग्राफ या एक दिन का ग्राफ जो भी आप देखना चाहें देख सकते हैं, और इसको छोटा करके जब आप देखेंगे तो ऑल टाइम लो ये लगभग गया है two point one six, two point one dollar के आसपास, और अभी चल रहा है टू पॉइंट सिक्स डॉलर के आसपास। तो ऐसे में ये ऑल टाइम लो पे तो नहीं है लेकिन थोड़ा ऊपर है, तो इसीलिए मैं इसको थोड़ा और डिप का वेट कर सकता हूं यहाँ पे, और मुझे एक एंट्री बन जाती है यहाँ पे टू पॉइंट फाइव डॉलर के आसपास, और या फिर उससे भी नीचे आए तो मैं इसको होल्ड करने का सोच सकता हूँ YGG। ये मुझे लगता है थोड़ा अगर हम इसमें पेशेंस दिखाएं तो YGG हमें एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है, और प्राइस रेंज जो है वो मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा मैंने अपने पहले वीडियो में, अगर आप मेरा चैनल पहले से फॉलो करते हैं, ये मेरा वीडियो रिसेंट वाला है, व्यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, 228 है, क्योंकि आप लोग वीडियो पूरा देखते ही नहीं हो और सिर्फ बोलते हो मुझे कॉइन बता दो और फिर कॉइन मिस कर देते हो। यहाँ आप जाके एक बार पूरा वीडियो चेक करिए, मैंने दो कॉइन फोर्सफुली दिए थे, एक है एमबॉक्स और दूसरा ALPINE, और दोनों मैंने बताया था कि किस रेंज पे आपको खरीदना है। और आज के टाइम पे जो टॉप गेनर है, आप जाके एक बार सर्च करिए बिनांस पे, मैं दिखा भी देता हूँ, वो है अपना ALPINE. ALPINE जो है अभी के टाइम पे 40% का गेन देके वापस आ रहा है, यहाँ कहीं होगा ALPINE. इसको आप चाहें तो यूएसडीटी में भी सर्च कर सकते हैं, 17%, और ये गया था अभी के टाइम पे बहुत ही अच्छा गेन 3.25 डॉलर यहाँ गया हुआ था अपने 2.25 से, यहाँ से इसने सीधे पंप मारा हुआ है। अगर आप चाहें तो 15 मिनट का ग्राफ देखें तो ज़्यादा समझ आएगा, यहाँ से इसने सीधे ऊपर चला गया। इसके अलावा मेरा जो दूसरा कॉइन है जो मैं आपको रेकमेंड करने वाला हूँ वो है एम बॉक्स। मैं बार बार बोल रहा हूँ एम बॉक्स प्रोजेक्ट जो भी है, जिसने आपने, अ, सैंड देखा हुआ है वैसे ही एम बॉक्स भी मुझे लगता है काफ़ी पोटेंशियल रखता है और ये हमें सैंड बॉक्स की तरह एक बहुत बढ़िया गेन दे सकता है। बाई प्राइस की अगर बात करें तो सबसे पहले इसमें देखते हैं कितना लो इसने टच किया हुआ है और मुझे लगता है ये जो इसका पहले था 1.9 डॉलर के आसपास, अ, 1.67, 1.8 के आसपास, उससे थोड़ा ऊपर है और ये भी हमें जो है 1.9 के आसपास, 1.8 के आसपास अगर यहाँ देखें तो ये पहले पंप हो चुका था कुछ दिन पहले, थर्टीएथ नवंबर को इसका पंप था और उसके बाद से ये काफ़ी नीचे है और मुझे लगता है इसकी रैली भी हमें देखने को जल्द ही मिल सकती है, इसलिए आप इसमें भी छोटा-छोटा करके एंट्री ले सकते हैं। एम बॉक्स में ये भी एक अच्छा प्रोजेक्ट है और हमें बढ़िया गेन दे सकता है। Buy the dip में ये भी हमारे लिस्ट में शामिल है। इसके अलावा मैं अगर बात करूं तो PLA काफ़ी दिनों से शांत बैठा हुआ है और ये भी कॉइन मुझे लगता है आने वाले दिनों में हमें अच्छा खासा गेन दे सकता है। PLA याद रखिए, PLA भी आपको इस प्राइस पे जिस पे अभी मिल रहा है इसके आसपास या 0.75 के आसपास मिल जाए तो ये कॉइन भी एक बढ़िया है हमारे पोर्टफोलियो के लिए, के लिए 0.8 डॉलर के आसपास अभी चल रहा है और मुझे लगता है ये भी हमें काफ़ी अच्छा गेन दे सकता है। ये तीन कॉइन है। इसके अलावा भी अगर आपको चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक हमारे क्रिप्टो मार्ट का, वहां जुड़ जाइए और मैं वहां सिग्नल्स फ्री में भी देते रहता हूं। इसके अलावा मैं दो, अ, एक्सचेंज बहुत अच्छे से रिकमेंड करता हूं, एक हॉबी और बिनांस। अगर आपके पास बिनांस नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप हॉबी बिनांस दोनों पे अकाउंट बना लीजिए। इसके बाद मुझे जो लगता है कॉइन उसमें नाम आ जाता है एम बॉक्स तो हो चुका है, एम बॉक्स रिसेंटली यहाँ पे लिस्ट हुआ है, वी पैड और गियर, ये जो भी नए नए कॉइन लिस्ट हो रहे हैं इसमें से मैं बता दूं आपको वी पैड, गियर, वाइल्ड, पोलसी, ये चारों प्रोजेक्ट काफ़ी पोटेंशियल रखते हैं और काफ़ी अच्छे हैं। अगर मैं आपको सबसे पहले वी पैड की बात बताऊं, थोड़ा दिन और आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा और नीचे जा सकता है और उसके बाद से ये हमें एक अच्छा खासा गेन दिखाएगा। 0.46 के आसपास ये चल रहा है और मुझे लगता है ये काफ़ी डिप में है और हमें इस कॉइन को, वी पैड को अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए। इसके अलावा मैंने बताया आपको गियर, और गियर भी काफ़ी अच्छा है अभी के टाइम पे, ये भी प्रोजेक्ट हमारे पोर्टफोलियो में रख सकता है और अभी इसमें एंट्री लेने लायक मुझे अभी दिख रहा है। अगर आप चाहें तो 0.39 का प्राइस है और हो सकता है ये यहाँ से सीधे हमें गेन दिखाते हुए दिख जाए।
याद रखें, क्रिप्टो करेंसी बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होता है, आपको पता है, तो आप हमेशा अपना रिस्क खुद कैलकुलेट करें। बात करते हैं पोल सी पोलका सिटी के बारे में। ये कॉइन भी काफ़ी डिप में आप देख सकते हैं, पॉइंट टू एट की प्राइस है जो कि काफ़ी डिप है। इसको भी हम अपने पोर्टफोलियो में देख सकते हैं और एक अच्छा खासा इसमें गेन मिल जाएगा। अगर आपको फिर भी क्लैरिटी नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम में जुड़ जाइए और मैं आपको वहाँ पे हेल्प कर दूंगा। इस चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन को दबाइए, जिससे आपको वीडियो आते ही नोटिफिकेशन मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छा लग गया हो तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में अगर कुछ भी अच्छा फीडबैक है या बुरा फीडबैक आप दे सकते हैं, मैं उस पर काम करने की कोशिश करूंगा। Thanks for watching this video. Good bye, have a good day guys.